जार्खन के मुख्य मंत्री के तौर पर तीसरी बार हेमंत सोरें ने पदभार सम्हाला है शपत के दोरान सत्ता धारी काई विधायक और मंत्रियों ने बधाई दी है कॉंग्रिस के वरिष्ट पुर्वक केंदरी मंतरी सुबोत कान साहय ने कहा कि हेमंत सोरे ने कांदोलन कारी के बेटे हैं और जारखन को अलग करने में उनका एक एहम रोल रहा है इसलिए जारगन की जुनता के लिए हिमंत सोरिन निस्वार्थ भाव से काम कर रहे हैं और आगे भी करेंगे वई कॉंग्रिस के विदाक इरफान अंसारी ने कहा कि मुख्य मंत्री हिमंत सोरिन को भारती जुनता पार्टी के द्वारा जबरन फसाया क्या था अब वहार जी को जाता है कि अपना कर दिखाई है जब ओध हुआ एक अप्सक्राइब निया बात अब भाजपा की बात कर रहे हैं क्या मैरे बास सुने परिवार बात कहा हुआ जब हैबन जी को जब हैमन जी को भाजपा ने अरेस्ट कर वाया घर्ज उठाकर लेगिया जब हैमन जी को उस सब हैमन जी चाहते तो बसंजी को बना देते यह भावी कलपना जी को बना देती ता परिवार बात की बात उससे बड़ा दिल दिखाया और चंपाई सुरूंज जी को गदी दे हैब बात करते परिवार बात अरच ब्रेक हुए जब परिगे चुहा बना दिए टाइगर को आप दीखेए को बहु लाही बात भाव लाजी को ना चुहा में कोई अंतरपादार चलता है ना टाइगर में चुछए और चंपाई सोरहन जी टाइगर थे टाइगर हैं विए लेकिन लीडर जो है वो हेमन सोरन हो यह टाइगर भी जाते हैं और यह जार्खन भी जाते हैं देखिए सोरन परिवार जो है, वो कहीं सोने का चम्मत लेके पैदा जुआ था, यह ऐसा परिवार है सीवु सोरन हमारे साथ 24 में जेल में थे और इसीवु सोरन पूरी जिन्दगी पहार जंगल भटकते रहे तो वो संगर्स का परिवार है यह यह परिवार है जिसने जारखन राज बनाने की जड़ाई पूरे जिवन लड़ी और आज भी जारखंडियों का फ्लेवर का अगर सरकार किसी ने राज बनने के बाद दिया तो वो हिमन सोरन ने दिया ये आपको बानना पड़ेगा इसलिए को कि और दूसरी सरकारे जो बनी उजारखंड के लिए नहीं गटबंधन की सरकार है लेकिन एक ही मुखमंतरी में सपद लिया क्योंकि कुछ टेक्निकल इसू थे आप जानते हैं कि पांस तारीक के बाद छे महीने का एक जो है वो वक्त हो जाता है